नमस्कार, सबसे बड़ा सवाल देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ पूजा। देश में मिशन 2024 को लेकर Bharatiya Janata Party full action mode में है, तो वहीं नया नवेला विपक्षी गठबंधन इंडिया का क्या है चुनावी एक्शन, इसको लेकर खबर ही नहीं है। Congress पार्टी अपनी रणनीति के साथ आगे बढ़ रही है, तो वहीं PM modi अपने विकास, राष्ट्रवाद की पिच, हिंदुत्व का मुद्दा लेकर आगे बढ़ रहे हैं। कल PM modi ने Tirupati जाकर श्री वेंकटेश्वर मंदिर में पुजारियों के साथ पूरे विधि विधान के साथ पूजा अर्चना कर एक बार फिर से अपना एजेंडा क्लियर कर दिया। पर आज आपको बताएंगे कि PM modi के पास वो कौन-कौन से हथियार हैं जिससे 2024 का रास्ता BJP के लिए साफ है। आज इसी सवाल पे चर्चा करेंगे। मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं capital tv के editor in chief doctor Manish Kumar. Doctor साहब, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
2024 चुनाव को लेकर PM modi के पास वो कौन सा हथियार है जिससे BJP की जीत मानी जा रही है?
देखिए, ये जो अचानक से ओबीसी ओबीसी कास्ट, मंडल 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 और ये सारी चीजें जो हो रही है, ये कई सारे एनालिस्ट, पॉलिटिकल पंडित के लिए एक बहुत बड़ा मुद्दा है। राहुल गांधी को यही फीड किया गया है कि करेंगे कुछ नहीं, बस ओबीसी का नाम, जनगणना, एक्सरे करवाएंगे समाज का, कास्ट सेंसस करवाया जाएगा हर जगह। और यही एक तरीका है भारतीय जनता पार्टी को हराने का कि हिंदू समाज को जातियों में बांट दो, अदरवाइज ये हिंदुत्व के एजेंडे पे ये सारे हिंदू इकट्ठा हो जाएंगे तो फिर तो हम कभी जीत ही नहीं पाएंगे। तो हिंदू समाज को कैसे तोड़ा जाए, ये Congress और इंडी अलायंस की स्ट्रेटजी है कि कैसे कैसे मुद्दे को उठाया जाए जिससे हिंदू समाज टूट जाए, आपस में ये लोग लड़ जाएं, तब हमारी राजनीति चमकेगी और भारतीय जनता पार्टी उन मुद्दों को उठाएगी कि जिससे हिंदू समाज बटे नहीं।
जी।
ये दो मेन डिस्कोर्स है और बाकी कोई अडानी अंबानी करेगा, कोई विकास का काम करेगा, ये करेगा वो करेगा कि हमने ये करवा दिया वो करवा दिया, वो पीछे चली जाएंगी। ये जो ट्रेडिशनल पॉलिटिकल एनालिसिस का जो तरीका है वो इस हिसाब से राजनीति को एनालाइज कर रहे हैं।
हालांकि मेरा मानना अलग है, बहुत सारी चीजें होती है जो इतना ब्लैक एंड व्हाइट होता नहीं है, लेकिन चलिए हम उसी की बात मान लें, उन्हीं के फ्रेमवर्क में जरा समझने की कोशिश करते हैं। मेरा मानना यह है कि भाई लीडर्स इंपॉर्टेंट है, पॉलिसीज इंपॉर्टेंट है, यूथ इंपॉर्टेंट है, फर्स्ट टाइम वोटर इंपॉर्टेंट है, वुमेन इंपॉर्टेंट है। तो खैर इसकी कभी और बातचीत हम लोग करेंगे, लेकिन ये जो थ्योरी दी जा रही है कि प्रधानमंत्री मोदी के हिंदुत्व के ऊपर जो सबसे बड़ा प्रॉब्लम होगा वो कास्ट राजनीति जो है, कास्ट में हिंदू समाज को बांटो और राज करो, ये फॉर्मूला हिट होगा। अब जैसे ये लोग कर रहे हैं तो प्रधानमंत्री मोदी ने चार पांच वाण मार दिए,
क्या क्या है वो?
लग गया तीर। अभी देखिए ये रिजल्ट आएगा तीन तारीख को, रिजल्ट कुछ भी हो, BJP हारेगी या BJP जीतेगी, कोई इसका फर्क, ये जो कोई भी कह रहा हो कि जो विधानसभा के जो चुनाव हो रहे हैं उसका इंपैक्ट 2024 पे होने वाला है, उस आदमी को सुनना बंद कर दें, देखना बंद कर दें, पढ़ना बंद कर दें। He is making fool out of you. ये जो चुनाव इन पांच राज्यों में जो हो रहा है, इसका कभी भी कोई इंपैक्ट, नतीजे जो है इसके गवाह है, लोकसभा पे नहीं पड़ते हैं। 2004 में BJP हर जगह जीत गई थी और केंद्र में अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार थी, राजस्थान भी जीत गई, मध्य प्रदेश भी जीत गई, छत्तीसगढ़ भी जीत गई, लेकिन लोकसभा में क्या हुआ? BJP हार गई,
जी।
कोई फर्क नहीं पड़ा। 2014 में हर जगह BJP जीती और वहां फिर भी जीत गई। 2019 में Congress पार्टी हर जगह जीत गई, लोकसभा में हर जगह हार गई। तो इसका कोई इंपैक्ट नहीं है, लेकिन नैरेटिव क्रिएट करने के लिए इन राज्यों के चुनाव का इस्तेमाल किया जा रहा है। अब देखिए प्रधानमंत्री मोदी ने क्या-क्या किया। ये रिजल्ट आएगा 2003 दिसंबर को रिजल्ट आ जाएगा, तो 10 तारीख 12 तारीख तक कौन मुख्यमंत्री बनेगा, कौन क्या होगा नहीं होगा, यही सब चीज में जो है, चूंकि मुख्यमंत्री का चेहरा किसी का घोषित नहीं है, तो ये सब करते करते एक सप्ताह डेढ़ सप्ताह जाएगा। फिर क्रिसमस आ जाएगा, न्यू ईयर में सारे लोग चले जाएंगे, न्यूज मीडिया जो है थोड़ा सा पॉलिटिक्स से दूर।
एक जनवरी के बाद से बवाल कटना शुरू होगा
जी।
और उसके पहले ये हमारा संसद सत्र भी चल रहा होगा। तो संसद सत्र में तीन चार बांध चलेंगे, दो चार बांध तो मालूम है, उसकी खबर भी आ रही है। लेकिन ये Congress और इंडिया अलायंस फिर वही राग पे जाएगा, कास्ट सेंसस, रिजर्वेशन और ये सारी चीजें। प्रधानमंत्री मोदी ने अपने एक मंत्री को आज मैदान में उतारा कल।
जी।
वो क्या कहा उन्होंने? कहा कि भाई CAA आ रहा है, ड्राफ्ट तैयार है।
ड्राफ्ट तैयार है।
22 जनवरी को प्रभु श्री राम देश भर में कार्यक्रम, हिंदू इकट्ठा होगा। जब तक एक महीना जाएगा नहीं, फिर ये CAA का बवाल शुरू हो जाएगा। CAA जाएगा नहीं, ऑलरेडी केस चल रहा है और प्रधानमंत्री ने इशारा कर दिया कि बड़ा भव्य मंदिर बनना है।
हम्म।
कहां? मथुरा में। मथुरा में बड़ा भव्य मंदिर बनना है। तो ये आप ये देखिए, ये सारी चीजें हो रही है। और इस बीच जो खबर आ रही है कि आईपीसी, सीआरपीसी और एविडेंस एक्ट को अलग करने के अलावा भी अभी जो शीतकालीन सत्र हो रहा है उसमें यूसीसी को इनिशिएट किया जा सकता है। तो ये चार पांच मुद्दे कौन हुए? हिंदू वोटर्स जो है एक तरफ आएगा। और विपक्ष क्या करता आ रहा है अब तक? हिंदू वोट को कैसे काटा जाए और बाकी सारी चीजें गौण हो गई।
जी।
तो ये जो प्रधानमंत्री मोदी अचानक से, आप अपने इंट्रोडक्शन में भी आपने कहा कि Tirupati पहुंच गए, ऐसे नहीं पहुंच रहे हैं, वो हिंदुओं को जोड़ने का काम कर रहे हैं, क्योंकि विपक्ष हिंदुओं को तोड़ने में जुटा हुआ है। और ये 2024 में ये सारी योजनाएं, सारी चीजें, ये तो बैक ऑफ द माइंड में वोटर्स के रहेंगी, खास करके महिलाओं के। लेकिन जो डिबेट और डिस्कोर्स और जो मीडिया में जो बहस होगी वो दो फोर्सेस के बीच, एक वो जो हिंदू समाज को जोड़ेगा और एक वो जो हिंदू समाज को तोड़ेगा। यही 2024 में होने जा रहा है।
बहुत बहुत धन्यवाद समझाने के।
धन्यवाद।
तो पीएम मोदी के इस हथियार से BJP की जीत पक्की मानी जा रही है। 2024 में BJP का रास्ता साफ है, पीएम मोदी के एजेंडे साफ है, पर विपक्ष के पास अभी तक ना ही कोई मुद्दे हैं और ना ही कोई रणनीति है, जिसका असर 2024 के चुनाव में जरूर पड़ेगा। आप अपनी राय कमेंट कर लिखें। देखते रहिए capital tv. नमस्कार।
हमारे व्रत, हमारी परीक्षा, लक्ष्य तक पहुंचने की हमारी संयमित प्रतीक्षा। हमारे छठ से और हमारे हठ से पूरी दुनिया वाकिफ है। हमें विकल्प पर नहीं, अपने दृढ़ संकल्प पर अटूट विश्वास है, क्योंकि हार हम मानेंगे नहीं और विपरीत परिस्थितियों पर प्रहार हम छोड़ेंगे नहीं जब तक हमारी जीत सुनिश्चित नहीं हो जाती, क्योंकि हम Bihar से हैं। capital tv पर मैं अमित प्रकाश लेकर आ रहा हूं Bihar पर एक ब्रांड न्यू स्पेशल शो, हम Bihar से हैं।